studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों पाकिस्तान के अंदर रिसेंट टाइम्स में बहुत सारे अटैक्स देखने को मिले हैं अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा, और ये जो हमला है वो रुकने का नाम नहीं ले रहा। अभी रिसेंटली आपको याद होगा पाकिस्तान के ग्वादर में काफी बड़ा अटैक किया गया था, लेकिन आज जब मैं सुबह उठा तो पता चला कि कल देर रात को पाकिस्तान में ग्वादर के पास ही यहां पर एक जगह है Turbat करके, तो Turbat में वहां पर पाकिस्तान का Second Largest Naval Air Station है, वहां पर एक मैसिव अटैक हुआ है। ये आप देख सकते हो खबर, Pakistan second largest naval air station जिसका नाम है pns siddiqui, वहां पर अटैक किया गया है। और इसी को हम डिटेल से जानेंगे, ये जो अटैक किया है किसने किया है, क्या उनका मेन मकसद था, यहां पर कितने लोग मारे गए हैं, वो सारी चीजों समझने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आज हमारा आखिरी डेट है होली सेल का। मतलब study iq पर अगर आप कोई भी बैच किसी भी प्रकार का कोर्स लेते हो, चाहे वो हमारा यूपीएससी का जीएस फाउंडेशन हो गया, ऑप्शनल के बैचेस हो गए, या फिर जो हमारे स्किल वाले कोर्स हैं स्टॉक मार्केट से रिलेटेड, सभी पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। और सबसे पहले तो यह समझने की जरूरत है कि जब हम बात करते हैं एयर स्टेशन, मतलब Naval Air Station, ये होता क्या है। जैसे कि भारत में भी आपने देखा होगा कि हमारी जो मिलिट्री है वो तीन ब्रांचेस में बटी हुई है, एक तो एयरफोर्स हो गई, एक तो आर्मी हो गई और तीसरी नेवी हो गई। लेकिन नेवी में भी अगर आप देखोगे तो उनका एक अपना ब्रांच है एविएशन से रिलेटेड, मतलब एयरफोर्स तो हमारा अलग है ही है, लेकिन नेवी के अंदर भी यहां पर आपने देखा होगा जो हमारे एयरक्राफ्ट कैरियर्स वगैरह हैं वहां पर भी जो फाइटर जेट्स वगैरह हैं वो उतरती हैं, तो वो नेवी को बिलोंग करती हैं। तो वहां इस तरह के जो परमानेंट मिलिट्री बेस होते हैं ना लैंड पर, उसी को हम कहते हैं Naval Air Station. और भारत के अंदर अगर आप देखोगे तो बहुत सारे Naval Air Station आपको देखने को मिलेंगे, जैसे आईएनएस द्वारका आपने सुना होगा, आईएनएस मिनिकॉय लक्षद्वीप में, और आपने रिसेंटली जटायु के बारे में सुना होगा। So all these are basically naval air station. और वहां पर आपको अलग-अलग प्रकार के नेवी से रिलेटेड जो स्क्वाड्रन्स हैं, विंग्स हैं, कमांड, कमांड्स हैं, वो सब कुछ देखने को मिलता है। इनफैक्ट अगर वो समुद्र के किनारे है तो वहां पर एयरक्राफ्ट कैरियर वगैरह भी उतारा जाता है, नेवल सपोर्ट वेसल्स होते हैं, ट्रेनिंग फैसिलिटीज होती हैं, तो काफी बड़ा होता है। तो पाकिस्तान के अंदर जो Second Largest Naval Air Station है pns siddiqui, और ये मिलेगा आपको Turbat के अंदर। इसका जो लोकेशन है वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। जैसे कि आप देख सकते हो लेफ्ट वाले डायग्राम में ये पूरा पाकिस्तान है और इसका जो सबसे बड़ा प्रोविंस है बलूचिस्तान। बलूचिस्तान में आपको पता होगा जो ग्वादर है वो एकदम अरेबियन सी में यहां पर देखने को मिलता है। उसी के जस्ट पास में है Turbat. अगेन राइट साइड में आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये आप देख सकते हो ये ग्वादर हो गया, जहां पर जो सीपैक वगैरह का आखिरी ये वाला साइड है।
तो ग्वादर के जस्ट नजदीक में नदर्न साइड में आप देखिए यहां पर है Turbat और वहीं पर है पाकिस्तान का Second Largest Naval Air Station, जो कि बताया जा रहा है कि कल देर रात को बहुत ज्यादा उसके ऊपर अटैक किया गया। काफी सारे मल्टीपल एक्सप्लोजन्स देखने को मिले, एक दर्जन से ज्यादा वहां पर एक्सप्लोजन्स हुए हैं और गन फायरिंग तो लगातार हो रही थी, क्योंकि वहां पर जो लोकल्स हैं उनका कहना था कि करीब साढ़े दस बजे के आसपास से जो है देर रात तक लगातार फायरिंग की जो आवाजें हैं वो हमें देखने को मिली हैं और इसकी वजह से तुरंत पाकिस्तान की जो सेना है वो हरकत में आई और कई सारे जो ऑपरेशंस हैं वो वहां पर कंडक्ट किए गए हैं। क्वेश्चन अब ये यहां पर यह है कि आखिरकार इस अटैक के पीछे कौन है और क्यों है। देखो यहां पर ऑब्वियस ही बात है, पिछले कुछ समय से आपने देखा होगा कि बलूचिस्तान में मिलिट्री के ऊपर जो भी अटैक हुआ है वो बेसिकली जो बैंड ऑर्गेनाइजेशन है बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी, और उन्हीं का ही यहां पर एक ब्रांच है मजीद ब्रिगेड, उनके द्वारा ये पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लेम की गई है। बेसिकली उन्होंने यहां पर जर्नलिस्ट को एक ईमेल भेजा था और उसमें कहा we have entered the Pakistani naval airbase in Turbat, और इससे पता चलता है कि ये बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी इसके पीछे है। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी को ग्लोबल टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया हुआ है पाकिस्तान के द्वारा, साथ ही साथ यूके और यूएस इन दोनों ने भी बीएलए को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर रखा है। लेकिन यहां पर एक एक चीज जो सामने आई है कि जो बीएलए है, मजीद ब्रिगेड है, उन्होंने क्लेम किया है कि हमने एक दर्जन से ज्यादा पाकिस्तानी पर्सनल को मारा है। अब देखो ये एग्जैक्टली क्या सही है गलत है कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि एक दूसरी तरफ अगर आप पाकिस्तान के द्वारा देखोगे तो उन्होंने इस चीज को नकारा है एक तरह से कि हमारे एक दर्जन से ज्यादा लोग नहीं मारे गए, लेकिन बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने क्लेम किया है कि नहीं, हमने पाकिस्तानी पर्सनल के करीब एक दर्जन से ज्यादा लोगों को मारा है Turbat में, जहां पर यह पूरा अटैक हुआ है। इनफैक्ट यहां पर बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के द्वारा जो ऑडियो क्लिप्स हैं उसको भी रिलीज किया गया था। मतलब कि यहां पर उनके जो फाइटर्स हैं जब वो जा रहे थे Turbat में अटैक कर रहे थे, तभी यहां पर उनके द्वारा उस ऑडियो क्लिप में सुना जा सकता है कि कई सारे जो पाकिस्तानी व्हीकल्स हैं उसको टारगेट किया गया है। लगातार यहां पर जो अटैक है वो इंटेंसिफाई होते जा रही है। तो इसके द्वारा उनके द्वारा क्लेम किया जा रहा है कि हमने कई सारे जो पाकिस्तानी पर्सनल हैं उनको मार गिराया है। लेकिन क्वेश्चन अब यहां पर यह भी है कि आखिरकार उन्होंने pns siddiqui पर ही क्यों अटैक किया, वहां पर ऐसा क्या है? देखो अगर आप बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी का पूरा मकसद देखोगे इस समय तो उनका साफ साफ है कि जिस तरीके से चाइना और पाकिस्तान एक साथ मिल गए हैं और जिस प्रकार से वो निवेश कर रहे हैं, लोगों को वहां पर एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, वो उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा। तो इसी की वजह से बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी का जो सबसे बड़ा इस समय एनिमी है वो तो पाकिस्तान की सरकार आर्मी तो है ही है, लेकिन साथ ही साथ जो चाइना है वो भी सबसे बड़ी एक तरह से आप कह सकते हो कि टारगेट बन गई है। और क्योंकि मैं आपको बता दूं चाइना का बहुत सारा जो ड्रोन्स है वो भी pns siddiqui में रखा हुआ है, वहां पर स्टेशन किया हुआ था, और काफी सारा जो इन्वेस्टमेंट वगैरह है वो भी आपको pns siddiqui में देखने को मिलेगा। इसी की वजह से मजीद ब्रिगेड का कहना था कि हमने उनके ऊपर अटैक किया है ताकि जो चाइना का इन्वेस्टमेंट है जिसकी वजह से बलोच लोगों के साथ शोषण किया जा रहा है, जो बेनिफिट, जो रिसोर्सेज उनको मिलने चाहिए थे बलोच लोगों को, वो यहाँ पर नहीं मिल पा रहे हैं और इसीलिए हम यहाँ पर उनको खत्म करना चाहते हैं, हम आज़ादी चाहते हैं। तो वो एक तरह से बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी लगातार कह रही है। खैर, जैसे ही कल यह अटैक हुआ, मैं आपको बता दूं आसपास के एरिया में इमरजेंसी डिक्लेयर कर दिया गया था और लगातार जो फ्रंटियर कोर है पाकिस्तानी आर्मी की वो वहां पर पहुंच गई और काफी सारा जो मूवमेंट है हेलीकॉप्टर्स का, बाकी चीजों का, वो देखने को मिला। लेकिन यहां पर मैं आपको बता दूं, पाकिस्तान की तरफ से अब यह बोला गया है कि इस पूरे अटैक को हमने खत्म कर दिया, मतलब ये जो पूरा अटैक चला देर रात तक, इसको हमने कोशिश किया कि कोई भी प्रकार का नुकसान ना हो। पाकिस्तान की सेना का कहना है कि देखिए ये जो मजीद ब्रिगेड है उन्होंने तीनों तरफ से हमारे ऊपर अटैक करने की कोशिश की, थ्री साइड से अटैक करने की कोशिश की, लेकिन आ, हम यहाँ पर आ, एक तरह से काफ़ी अलर्ट थे, जिसकी वजह से हमने उनको मार गिराया है। इनफैक्ट पाकिस्तान का तो कहना है कि हमने छह टेररिस्ट को मार गिराया यहाँ पर, ठीक है। तो ये दोनों तरफ से क्लेम किया जा रहा है, मतलब जो बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी है वो कह रही है कि हमने एक दर्जन से ज्यादा पाकिस्तानी सेना को मारा है और ये लोग कह रहे हैं कि हमने छह टेररिस्ट को मार गिराया। अब क्या एग्जैक्टली सच्चाई है नहीं है नहीं पता, लेकिन क्वेश्चन अब यहां पर यह है कि ये सारी चीजें इतनी मैटर क्यों करती हैं। देखो मैटर इसीलिए करती हैं क्योंकि पाकिस्तान में लगातार हिंसा की जो खबरें हैं, हमले की जो खबरें हैं, वो लगातार बढ़ती जा रही हैं। इनफैक्ट अगर आप इस पूरे हफ्ते में देखोगे तो ये दूसरा बड़ा अटैक है और इस पूरे साल में देखोगे जनवरी से लेकर अभी तक तो ये तीसरा बड़ा अटैक देखने को मिलेगा। अभी ट्वेंटिएथ ऑफ मार्च को ही जो मैं आपको बता रहा था स्टार्टिंग में कि ग्वादर में जो मिलिट्री इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर है वहां पर टारगेट किया गया था और जनवरी 29 को यहां पर जो माच शहर है पाकिस्तान में वहां पर भी अटैक किया गया था। ग्वादर पोर्ट पर जो अटैक हुआ था उसमें दो पाकिस्तानी सोल्जर्स की मौत हुई थी और आठ टेररिस्ट मार गिराए गए थे। और क्योंकि ग्वादर पोर्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का, इसलिए पाकिस्तान को एक बड़ा झटका आप कह सकते हो। मतलब कहीं ना कहीं अब चाइना और पाकिस्तान को यह आभास हो रहा है कि जो पूरा प्रोजेक्ट उन्होंने चलाया है उसको सही तरीके से वर्कआउट करना इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि ये लोग जो सोच रहे हैं कि वहां से बहुत ज्यादा इकोनॉमिक बेनिफिट्स उनको मिलने वाला है, लेकिन जब तक ये अटैक्स होते रहेंगे इस पूरे कॉरिडोर में तब तक वो पोटेंशियल इनको नहीं मिल पाएगा। और ये तो सिर्फ हम बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी की बात कर रहे हैं, इसके अलावा भी अगर आप देखोगे तो पाकिस्तान में एक और बहुत बड़ा खतरा है और वो है तहरीके तालिबान पाकिस्तान से, क्योंकि तहरीके तालिबान पाकिस्तान ने नवंबर 2022 में पाकिस्तान की सरकार के साथ जो सीज फायर डील है उसको खत्म कर दिया था और उसके बाद से लगातार पाकिस्तान के अंदर जो खैबर पख्तूनख्वा वाला प्रोविंस हो गया, बलूचिस्तान वाला प्रोविंस हो गया, वहां पर बहुत सारे अटैक्स हुए हैं। तो ये अलग अटैक चल रहा है दूसरे ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा, तालिबान के द्वारा, फिर यहां पर जो बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी है वो भी पीछे नहीं हट रही। तो भगवान जाने क्या होने वाला है पाकिस्तान के साथ, लेकिन ये एक बड़ा अटैक था जिसके बारे में आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, देखो भारत में आपको पता होगा एक कनाल लिंक की काफी चर्चा होती रहती है, केन बेतवा लिंक कनाल, ये कौन से नेशनल पार्क से होकर गुजरता है आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। अगर आपको पीडीएफ ये तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा।
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।